नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का असर इतना तगड़ा है कि पूरा विपक्ष टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। हमने आपको खबर दिखाई कि कांग्रेस पर हमला रहने वाले बाबा रामदेव अब राहुल गांधी की ही तारीफ कर रहे हैं। खबर ये भी सामने आई कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत मस्जिद जा रहे हैं और चौंकाने वाली बात यह है कि इमामों से मिल रहे हैं। लेकिन अब उससे भी ज्यादा चौंकाने वाला मामला ये सामने आया है कि आरएसएस राहुल गांधी की भाषा बोल रही है। जी हां, मोदी के करीबी माने जाने वाले और आरएसएस के दूसरे नंबर के नेता सरकार्यवाहक दत्तात्रेय होसबाले ने एक ऐसा बयान दिया कि लोग सुनते ही रह गए। कैसे उन्होंने अपने बयान में महंगाई, गरीबी और बेरोजगारी पर हमला बोला है, क्या कुछ कहा है, उनका बयान ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये आरएसएस से आते हैं और आरएसएस के दूसरे नंबर के नेता हैं और मोदी के करीबी माने जाते हैं, और कैसे राहुल गांधी की भाषा बोल रहे हैं, उनका बयान जरा ध्यान से सुनिए। इसके बाद आपको बताएंगे कि कांग्रेस ने कैसे हमला बोला है और कैसे ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी हैं। पेपर की कटिंग देखिए, उनका बयान सुनिए। इसमें लिखा हुआ है कि गरीबी बेरोजगारी देश में दानव की तरह खड़े, असमानता भी बढ़ रही, होसबाले। तो होसबाले जो हैं, दत्तात्रेय होसबाले, ये आरएसएस के दूसरे नंबर के नेता हैं। लगातार प्रधानमंत्री की जो तारीफ है उसमें पुल बांधने से ये कभी बाज नहीं आते हैं, लेकिन आज उन्होंने जो बयान दिया है वो चर्चा का विषय बन चुका है। उन्होंने कहा है कि गरीबी बेरोजगारी देश में दानव की तरह खड़े हैं, बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है, असमानता लगातार बढ़ रही है। जब से वो उन्होंने ये बयान दिया है तब से ये बयान वायरल हो रहा है, कांग्रेस लगातार शेयर कर रही है। क्या है पूरा बयान हम आपको बताते हैं, इसमें सुनी, सुनिएगा। लिखा हुआ है, पेपर की कटिंग में देखिएगा, अंदर लिखा है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरकारवाहक दत्तात्रेय होसबाले ने रविवार को कहा कि देश में गरीबी बेरोजगारी दानव की तरह खड़े हैं, असमानता बढ़ रही है। जैसा कि कहते हैं राहुल गांधी की बेरोजगारी बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है, असमानता बढ़ रही है, वैसा ही कुछ आरएसएस भी बोल रही है। पूरा बयान क्या है वो भी सुनिएगा, कैसे उन्होंने बेरोजगारी का जो आंकड़ा है वो भी बताया और उसके साथ असमानता पर कैसे हल्ला बोला है। कहना है, संघ के जुड़े स्वदेशी जागरण मंच के कार्यक्रम में गरीबी पर चिंता जताते हुए होसबाले का कहना है कि ये महत्वपूर्ण है कि हम इस राक्षस का वध करें। नवरात्र चल रहा है इसलिए बात कर रहे हैं, उसके साथ आप देख सकते हैं दशहरा आने वाला है, तो कहा है उन्होंने कि ये महत्वपूर्ण हो चुका है कि हम इस राक्षस का वध करें। कौन सा राक्षस? गरीबी और महंगाई का राक्षस। 20 करोड़ लोग अब भी गरीबी रेखा के नीचे हैं। 23 करोड़ लोगों की प्रतिदिन की आमदनी 375 रुपए से कम है। देश में 4 करोड़ बेरोजगार हैं। श्रम बल सर्वेक्षण कहता है कि देश में बेरोजगारी दर सात दशमलव छह फीसदी है।
उन्होंने कहा कि एक और बड़ा मुद्दा बढ़ती आर्थिक असमानता है। भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, लेकिन क्या ये स्थिति अच्छी है? क्वेश्चन मार्क। भारत की शीर्ष एक प्रतिशत आबादी के पास देश की आय का पांचवा यानी कि बीस फीसदी हिस्सा है। साथ ही देश की पचास फीसदी आबादी के पास देश की आय का केवल तेरह प्रतिशत हिस्सा है। इसी तरीके से राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो यात्रा के दौरान और पहले भी कैसे कांग्रेस हमलावर रहती है भारतीय जनता पार्टी पर आप जानते हैं। राहुल गांधी अपने बयानों में लगातार कहते हैं कि गरीबी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, असमानता बढ़ रही है, अंबानी और अडानी की जेबें भरी जा रही हैं, साला ज़्यादातर पैसा उनके पास है, गरीब मर रहा है, अमीर और अमीर होता जा रहा है। इस तरीके के बयान देते हैं राहुल गांधी। राहुल गांधी दो हिंदुस्तान की भी बात करते हैं कि भारत में दो हिंदुस्तान चल रहे हैं, एक एक हिंदुस्तान काफ़ी खुश है, सुखी है, संपन्न है, तो वहीं दूसरा हिंदुस्तान गरीबी और महंगाई की मार झेल रहा है। इस तरह की बयानबाजी करते हुए हमेशा राहुल गांधी बीजेपी पर हमलावर रहते हैं, लेकिन इस बार ये भाषा बोली गई है राहुल गांधी की तरफ से नहीं, बल्कि आरएसएस के जो प्रमुख के जो दूसरे नंबर के नेता आते हैं दत्तात्रेय होसबाले की तरफ से। उनका ये बयान काफ़ी अहम हो जाता है क्योंकि ये वही नेता हैं आरएसएस के जो कि मोदी के करीबी माने जाते हैं और लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत भारतीय जनता पार्टी की हर रणनीति की तारीफ करते हैं। इनका कद कितना ऊंचा है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले इनके बयान को शेयर करते हुए जयराम रमेश ने क्या लिखा है वो सुनिए। बयान को शेयर करते हुए लिखते हैं कि हैशटैग भारत जोड़ो यात्रा का असर देखिए, जो देश को तोड़ते हैं और समाज में जहर फैलाते हैं वो आज अपनी पहुंच बढ़ाने के लिए गरीबी, बेरोजगारी और असमानता का मुद्दा उठा रहे हैं। तो अब बात हो रही है गरीबी की, बेरोजगारी की और असमानता की। जयराम रमेश का कहना है कि जहर फैलाते हैं, हिंदू मुस्लिम करते हैं, लेकिन आज अपनी पहुंच बढ़ाने के लिए ये सब किया जा रहा है। भारत जोड़ो यात्रा का असर व्यापक स्तर पर दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं दत्तात्रेय होसबाले, जिन्होंने ये बयान दिया है वो है कौन, सुनिएगा। टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर में देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि आरएसएस में सरवाहक का पद नंबर दो का होता है, जिस पर दत्तात्रेय होसबाले काम कर रहे हैं। सर संघ चालक के बाद सर कार्यवाहक ही आते हैं जो तमाम जिम्मेदारी देखते हैं। अभी मोहन भागवत सर संघ चालक हैं और उनके बाद अब दूसरे नंबर पर अगले तीन वर्ष के लिए होसबाले सर कार्यवाहक की जिम्मेदारी संभालेंगे। तो आप देख लीजिए, सर संघ चालक यानी कि मोहन भागवत के बाद आते हैं सर कार्यवाहक जो कि दत्तात्रेय होसबाले हैं। उन्होंने आरएसएस आप जानते हैं कि कैसे काम करती है, कैसे बयान दिए जाते हैं, कैसे भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी दल के तौर पर हमेशा उस कहा जाता है कि हमेशा आरएसएस और बीजेपी का एक ही बयान रहता है, इसको लेकर हमेशा विपक्ष हमलावर रहता है। लेकिन अब ये जो बयान है ये अलग-अलग हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे अभी भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार चल रही है, मोदी जी ही प्रधानमंत्री हैं, लेकिन बयानबाजी बदलती हुई दिखाई दे रही है। दत्तात्रेय होसबाले के बारे में आपको ये भी बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफी करीबी माने जाते हैं। टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि नए सर कार्यवाहक होसबाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी माने जाते हैं। वे नई शिक्षा नीति, एनआरसी जैसे मुद्दों पर मोदी सरकार के समर्थन में रहे हैं। कोरोना महामारी को लेकर जब केंद्र सरकार ने लॉकडाउन का सख्त फैसला लिया था, तब उन्होंने सरकार की प्रशंसा की थी, कहा था कि महामारी के मुश्किल दौर में देश को एकजुट रहना होगा। तो इस तरीके से हर बार दत्तात्रेय होसबाले ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ की है और वो उनके करीबी भी माने जाते हैं। लेकिन इस बार करीबी में थोड़ी खटास दिखाई दे रही है और बयानबाजी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बयान कैसे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में दिए गए बयानों से मेल खाता है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का असर इतना तो कम से कम दिखाई दे रहा है कि मुद्दों पर बात हो रही है। अभी तो बस शुरुआत है, ये तूफान देश की राजनीति में किस करवट बैठेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन इन खबरों से इतना तो नजर आ रहा है कि बदलाव हो रहा है। इस खबर पर आपका क्या कहना है, जो भी बयान सामने आया उस पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।